आपका अपना चैनल बहेली digital INFO में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम लोग सीखेंगे pm kisan का ई kyc जो होता है उसको किस तरह से किया जाए, उसके बारे में पूरी जानकारी डिटेल के साथ मैं बताऊंगा। अगर मेरे चैनल पे आप लोग नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और इसी तरह नए नए वीडियो बनाने के लिए मुझे मोटिवेट करते रहें। मेरे चैनल में जो वीडियो हैं उसके माध्यम से कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि किस तरह से वीडियो आगे बनाएं। तो वीडियो में अब आगे बढ़ते हैं। हम लोग सबसे पहले गूगल को ओपन करेंगे और उसमें क्लिक करेंगे और उसमें हम लोग टाइप करेंगे pm kisan। सिंपली हम लोग क्या लिख देना है, pm kisan लिखने के बाद सबसे ऊपर में ही लिखा हुआ आएगा pm kisan G O V dot in. Simply हम लोग करना क्या है, उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए किस तरह से यहाँ पे पेज खुला है, उसमें pm kisan लिखा हुआ है, P M Kisan dot G O V dot in. Simply इस पर क्लिक कर देना है हम लोग को। क्लिक करने के बाद देखिए pm kisan का जो है मेन पेज ऑफिशियल साइट खुल गया है और इस पे देखिए सबसे टॉप में राइट साइड पे आपको csc का लोगो दिख रहा होगा, ये देख लीजिए। ये देखिए csc लॉगिन का ऑप्शन मिल रहा है। सिंपली हम लोग को इस पर क्लिक कर देना है और csc से लॉगिन हो जाना है। ये देखिए खुल रहा है पेज, देखिए हमारा पेज खुल गया है digital सेवा कनेक्ट का। और इसमें सिंपली हम लोग को यूज़र नेम या ईमेल आईडी जो भी है, यहाँ पे हमारा यूज़र नेम डाल देना है और इसमें पासवर्ड और कैप्चा टेक्स्ट में कैप्चा डाल के सिंपली हम लोग को साइन इन हो जाना है। यहाँ हमने अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल के कैप्चा डाल के साइन इन कर दिया है। ये देख लीजिए, ये अब csc से लॉगिन हो चुका है pm kisan Samman Nidhi का। अब यहाँ लॉगिन होने के बाद बहुत सारे इसमें कॉर्नर खुल जाते हैं, बहुत सारे कॉर्नर हैं। यहाँ करेक्ट आधार नंबर, आधार नंबर सुधार कर सकते हैं, यहाँ से भी फार्मर का रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, एडिट फार्मर डिटेल कर सकते हैं। यहाँ से देख लीजिए एडिट फार्मर डिटेल का ऑप्शन है, यहाँ से कर सकते हैं। जिसका बायोमेट्रिक हो गया है और पेमेंट नहीं कटा, यहाँ से पेमेंट कर सकते हैं। अब हम लोग को करना क्या है, kyc करना है, है ना। और यहाँ से देख लीजिए स्टेटस रजिस्टर्ड फार्मर, यहाँ से स्टेटस जान सकते हैं किसान के बारे में, उनका पैसा कहाँ है, कितना आया है। अब हम लोग को करना क्या है, kyc करना है। तो सिंपली हम लोग को बायोमेट्रिक आधार ऑथेंटिकेशन पे क्लिक करके और देखिए ये पेज खुल गया। पेज खुलने के बाद हम लोग को इसमें सिंपली लिखा हुआ ऑप्शन आ रहा है यहाँ आधार नंबर डालने का।
तो जिस भी किसान का हमें kyc करना है, सिंपली उनका आधार नंबर इसमें डाल देना है। हमने डाल दिया आधार नंबर, इसमें इमेज टेक्स्ट डाल के हम लोग को यहाँ सर्च कर लेना है। सर्च का ऑप्शन दिया हुआ है। सर्च करने के बाद ये देखिए यहाँ पर आ रहा है रिकॉर्ड नॉट फाउंड, मतलब जिनका kyc करने के लिए आए हुए हैं उनका किसान सम्मान निधि योजना का आवेदन नहीं हुआ है, इसलिए रिकॉर्ड नॉट फाउंड का ऑप्शन यहाँ पे आ रहा है। मतलब ये किसान सम्मान निधि का योजना का लाभ नहीं मिल रहा है इनको, इसलिए इनका kyc तो होना ही नहीं है। तो अब चलते हैं दूसरे किसान का चेक करते हैं, उनका डाल के किस तरह से आ रहा है। और सिंपली हम लोग को यहाँ पे ओके पर क्लिक करके आगे बढ़ जाएंगे। सिंपली ओके पर क्लिक करके हम लोग अब आगे बढ़ेंगे और दूसरे किसान का अब आधार नंबर डाल के चेक करेंगे। दूसरे किसान का आधार नंबर इमेज टेक्स्ट डाल के मैंने सर्च किया। सर्च करने के बाद यहाँ पर देख लीजिए Kyc is already done, मतलब ये kyc इनका जो किसान है इनका kyc ऑलरेडी पहले ही हो चुका है, तो इनका kyc करने की ज़रूरत नहीं है। सिंपली इसी तरह से हम लोग को करना क्या है, kyc करना है। जिनका भी kyc नहीं हुआ है उनका सिंपली यहाँ पे भाई लोग आधार नंबर डाल देना है, इमेज टेक्स्ट डाल के जब सर्च करेंगे, सर्च करने के बाद मोबाइल नंबर डालने का ऑप्शन आएगा। जो भी मोबाइल नंबर डालना है उसमें डाल के उस पर गेट ओटीपी करके ओटीपी कर देना है। ओटीपी डाल के हम लोग को उसके बाद फिंगर ऑथेंटिकेट कर लेना है। तो फिंगर जब हम लोग कैप्चर करेंगे तो कैप्चर फॉर ई kyc लिखा हुआ है, इसमें ढेर सारा ऑप्शन दिया हुआ है। Capture for e K Y C, capture for e K Y C Morpho device, capture for e K Y C Startek device, capture for e K Y C Mantra. तो कोई भी डिवाइस लगा हो, आप में मोर्फो अगर लगा के रखे हैं, फिर भी आपको capture for e K Y C Startek device पे ही क्लिक करना है। आपका सिंपली जलने लगेगा, मोर्फो का जो है उसमें लाइट आ जाएगा। सिंपली उस पर आपको फिंगर रख के kyc कर देना। जब भी फिंगर लेंगे तो आपको लिखा हुआ आएगा कि आपका हो गया है, फिंगर काम कर गया है। तो उसके बाद उसको सबमिट कर देना है। जब भी सबमिट करेंगे तो पेमेंट कटाने का ऑप्शन आएगा। पेमेंट कटाने के लिए सिंपली आपको करना क्या है, सिम अपना csc का पासवर्ड डाल देना है और अपना एम पिन जो है एम पिन डाल के इसमें आपका जो पाँच रुपये कटेंगे वो पेमेंट आपको कटवाने के बाद सिंपली इनका kyc कंप्लीट हो जाएगा। kyc कंप्लीट होने के बाद आप कस्टमर को बता सकते हैं आपका Kyc हो गया है, उसको प्रिंट करके भी आप दे सकते हैं। ये आपका Kyc कंप्लीट। किसान Kyc में आपका अगर मोर्फो काम नहीं कर रहा है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, उसके बारे में भी वीडियो बना के ज़रूर बताऊंगा। हंड्रेड परसेंट वर्क करेगा मोर्फो, आपका काम करेगा सारा, उसका सेटिंग के बारे में बताएंगे। कमेंट बॉक्स में आप लोग ज़रूर बताएं। हमारे चैनल पे जो भी नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब करें। इसी तरह वीडियो में बने रहें। धन्यवाद।